नमस्कार, आज के इस एक्सप्लेनर वीडियो में हम लोग समझेंगे कि शेयर क्या होता है। शेयरों के बारे में आप लोग आए दिन सुनते रहते हैं, अखबारों में पढ़ते रहते हैं कि फलानी कंपनी का शेयर इतने प्रतिशत से बढ़ गया है, फलानी कंपनी का शेयर इतने प्रतिशत से नीचे आ गया है, किसी कंपनी का शेयर बहुत अच्छा है इसको खरीद लेना चाहिए, किसी कंपनी का शेयर अब ख़राब होता जा रहा है, उसमें नुकसान की संभावना ज़्यादा हो गई है, उसको बेच देना चाहिए। आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि आखिर यह शेयर होता क्या है और इसका लिटरल मीनिंग क्या होता है। शेयर का लिटरल हिंदी मीनिंग होता है हिस्सा, इसका मतलब होता है हिस्सेदारी। तो जब कभी भी आप किसी कंपनी के shares में डील करते हैं, इसका मतलब यह होता है कि आपने उस कंपनी के शेयर को अगर परचेज किया है, मतलब कि आपने उस कंपनी में अपनी हिस्सेदारी खरीदी है, आप उस कंपनी के व्यापार में हिस्सेदार बन गए हैं, साझेदार बन गए हैं। अब अगर वह कंपनी मुनाफा कमाती है तो मुनाफे में आपका हिस्सा है, अब अगर वह कंपनी नुकसान करती है तो नुकसान में भी आपका हिस्सा है। जब कभी भी आप किसी कंपनी के shares को बेच देते हैं जो कि आपके पास पहले से है, इसका मतलब यह है कि आपने उस कंपनी के में जो आपकी हिस्सेदारी थी उस हिस्सेदारी को अब आपने बेच दिया है और अब आप उस कंपनी में साझेदार नहीं हैं। और अगर आपने थोड़े से shares बेचे हैं, थोड़े से अभी भी अपने अपने पास आपने रखे हुए हैं, इसका मतलब यह है कि आपने अपनी हिस्सेदारी कम की है। शेयर जनरली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है equity शेयर और दूसरा होता है preference share. Equity share holders का मतलब equity shares का कंपनी के प्रॉफिट और लॉस के साथ डायरेक्ट कनेक्शन होता है, सीधा संबंध होता है। कंपनी अगर प्रॉफिट कमाती है, इसका मतलब यह है कि equity शेयर होल्डर्स को हिस्सा मिलने वाला है, मुनाफे का कुछ हिस्सा उनको मिलने वाला है। कंपनी अगर लॉस करती है, इसका मतलब यह है कि equity शेयर होल्डर्स को लॉस में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, उनका जो कैपिटल है, जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, वह कैपिटल उनका कुछ ना कुछ कम हो गया है। प्रेफरेंस शेयर को आप बैंक के फिक्स्ड डिपॉजिट की तरह आप समझ सकते हैं, जैसे कि बैंक आपको आपके इन्वेस्टमेंट पे, एफडी पे एक मिनिमम गारंटी रिटर्न प्रॉमिस करती है और देती भी है। उसी तरीके से कंपनियां भी प्रेफरेंस शेयर जारी करके अपने इन्वेस्टर्स को एक मिनिमम गारंटीड रिटर्न का प्रॉमिस करती है और प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का कंपनी के मुनाफे से या उसके नुकसान से कोई खास कनेक्शन होता नहीं है। कंपनी अगर लॉसेस भी कर रही है उसके बाद भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को उन्होंने जो कमिटमेंट किया है एक गारंटीड रिटर्न देने का, वह उनको देना पड़ेगा। इन दोनों के अलावा एक और प्रकार होता है जिसको कि हम लोग equity shares with differential rights बोलते हैं। हालांकि इसके बारे में हम लोग किसी और वीडियो में, क्योंकि ये एक मिनट का एक्सप्लेनर लगभग ढाई मिनट का हो गया है, लेकिन टॉपिक लंबा था इसलिए इसके ज़रूरी था कि आप लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा समय लेकर के बताया जाए। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, लाइक करें, कमेंट करें और इसको शेयर करते रहें। नमस्कार।